हालो everyone welcome back to my channel stay stylist where the need to तो आज का वीडियो होने वाला है देखके पता चले गया होगा कि हाँ ऐरे कक्ट होने वाला है और आज मैं फिर से यूसी को बुलाए है मेंने हेर कट करने के लिए और क्योंकि यूसी जो है मुझे काफी अची लगती है इनकी services भी बहुत अच्छी है और आपके comfort zone में आपको इतनी अच्छी service मिल जाए इससे बढ़िया और क्या ही हो सकता है बस अंतर सिर्फ इतना है कि आज मैं डैली में हूँ और डैली में हैर कट करवा रहे हूँ नormally मैं हमेसा बैंगलोर में ही बुलाती हूँ जब बैंगलो तो आज मैं करवाने वाली हूँ लेजर हेर कट और क्योंकि बाल काफी लंबे हो गए तो इतने लंबे वाल मुझसे समहलते नहीं है मैं सोचाए कि थोड़ा सा जो है अपने बाल कटवा लेती हूँ तो यहां पर देखो थोड़े के नाम पीनों ने काटा है इतने लंबी मे अज 설ी में तो मैंने सोचा है करवाला लेती है और सेट भी कर वालोगी तो मेरा है कट भी हो जाएगा और मेरे पाल सैक रहेंगे तो मेरा फunction जो नया पस्ट तो यह पूर आप जब जाए ने तो जो तरीके से से हार ठाव को जो है पेर किया है किस किस ड्रेस के साथ मैं आ आ अगर कोई हेरकट सीख रहा है तो उसके लिए तो एकदम बेस्ट होने वाला है आज का वीडियो बहुत ही इसी स्टेप है तो मैं पूरा वीडियो आज आपको दिखाने वाली हो जब स्टेप्श आपको अवीडियो आपको दोग रहा है वाला है तो मैं झाला है आपको दो आफ़ाने पदोरा को दोस्तेप्ट सीख पालगा आपको रहा है तो याला है तो मैं था खाए जरला है पा. झाल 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 तो झाल जाता हैं तो एख़ कौन सा हेर्कत करवाना चाहिए और आप कुछ earken उन्य हेर कपाती जाया चाहिए उड़ एक और आगें बहुत कि जब आप अपनी आउकात में आजाएंगे, जैसे ही, अपनी अवकात में आजाएंगे, जैसे थे, एक्जएक्ट वैसे ही हो जाएंगे, तो बस में यही कहाँगी कि जब भी आप फेर वाश करेंगे तो जो आपका बालो का जो नॉर्मल स्टक्चर है वो हो जाता है तो यहाँ पर अब जो है मेरा वो हैस्ट्राइल कर रहा है क्योंकि मैंने बोला है कि मुझे कहीं जाना है तो ऐसा कीजेगा कि आज के दिन तो वो रहे लेकिन क्योंकि मेरे बाल थोड़े से सिल्की टाइप में है तो यह वाला हैस्ट्राइल मेरा काफी दिन चला था जब तक म मेरे बाल काफी manageable लग रहे थे और काफी अच्छे भी लग रहे थे तो यहां पर इन्होंने काफी कर दिये हैं लेकिन जैसे ही मैं function में पहुंची कैसा रहा वो मैं भी आपको आगे बताती हूं तो दिखें बाल जो है काफी अच्छे कट गए और अच्छे कासे length की जो थे मेरे बाल अभी क्योंकि कर्ल है उसले थोड़ा short hair लग सकते हैं बट हैं तो लोग और करण काफी अच्छी वह पहले मेरा जो है V-Shaped था मैंने जो है वह यू-Shaped करवाया है क्योंकि यू-Shaped जो है वह ज्यादा अच्छा था और क्योंकि मेरे बाल जो है वह नीचे से फोड़े खराब से हो गयते हैं साइज मैने जो केरिटीन करवाय था जब तक मैं function में पहुछी थी तब तक मेरी जितने भी कर्ल थे ना वो automatic open हो गए थे क्योंकि मैंने कोई setting spray नहीं लगाय था और ये second देखा है पहला जो देखा आपने वो engagement का था ये वाला जो है ये शादी का है अगर आप setting spray लगा लेते ना तो आपके बाल जो है थोड़े हाड से हो जाते लेकिन अगर आप setting spray नहीं लगाते हैं तो आपके बाल हाड नहीं होते और जो बाल होते हैं एकदम सही से तो आप यहां पर देख सकते हैं, मैंने हेर स्टाइल करवाया, हेर कट करवाया और उस वारे लुक को पूरे चार फंक्शन में मैंने यूज कि ऐसी छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स में अपने वीडियो में देती रहती हूं जो बहुत ही ज़का हेल्फुल होती तो उसके देले बाइबल, लोव यू माओ